गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope सब अच्छे होंगे बेटा। और पढ़ाई कैसे चल रही है आप लोगों की? चलिए बेटा, <clears throat> बच्चे कह रहे हैं पढ़ाई मत पूछो। चलो बच्चों, आज मैं एक छोटी सी वीडियो लेके आया हूँ बेटा, और ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। जब भी आप ये चैप्टर कंप्लीट करें, इन पॉइंट्स को एक बार पक्का रिवाइज करें। तो दो चैप्टर के हम लेके आए हैं, एक है हमारे पास फंडामेंटल ऑफ partnereship और वैल्यूएशन ऑफ goodwill. तो ये कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जब भी आप चैप्टर रिवाइज करेंगे तो पॉइंट्स आपको पता होने चाहिए बेटा। ठीक है, स्टार्ट करें बच्चा। चलिए, तो पॉइंट्स टू रिमेंबर है ना, ये आपको बेसिकली रेगुलर बेसिस पे रिवाइज करनी चाहिए। ठीक है, फर्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। फर्स्ट पॉइंट क्या कहता है, if the date of drawings is not given, अगर एग्जाम में आपके पास डेट ऑफ ड्राइंग्स गिवन नहीं है, है ना, फॉर एग्जाम्पल मतलब ड्राइंग्स आपको लमसम दे रखी है, कहता है जी एक्स ने एक लाख रुपए निकाले, वाई ने दो लाख रुपए निकाले, डेट कब कब निकाले ये क्वेश्चन में गिवन नहीं है, तो ये ड्राइंग्स क्या हो गई, लमसम हो गई। ठीक है सर, तो सर इन पे जो टाइम फैक्टर होगा वो कितना लेंगे? तो अगर क्वेश्चन में डेट ऑफ ड्राइंग्स नहीं गिवन है, लमसम ड्राइंग है, तो हमेशा एवरेज सिक्स मंथ, तो सिक्स मतलब सिक्स बाय ट्वेल्व लेंगे। ठीक है, तो अगर डेट ऑफ ड्राइंग्स गिवन नहीं होगी तो हमेशा एवरेज पीरियड सिक्स मंथ होगा। कुछ प्रिकॉशन ध्यान रखनी है, वही लिखा हुआ है कि the date of drawings is not given and accounting period is less than six month, then the interest on total drawings is calculate half of the accounting period. I hope पहला पॉइंट क्लियर होगा। सेकंड पॉइंट पे चलते हैं। कहता है interest at the rate of ten percent, okay, without the word per annum. अगर आपके पास पर एनम वर्ड नहीं लिखा हुआ, सर इसका मतलब क्या हुआ, आपके पास लिखा है ten percent only, per annum word नहीं है, तो इसका मतलब ये होता है कि ये जब भी चाहे इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स हो, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हो, कहीं भी कैलकुलेशन कर रहे हैं इंटरेस्ट की, तो अगर आपके पास पर एनम वर्ड नहीं है तो इसका मतलब फॉर एग्जाम्पल हम ड्राइंग की बात कर रहे हैं, एक लाख की ड्राइंग है और उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, टेन परसेंट है। अब यहाँ पर पर एनम वर्ड नहीं है तो इसका मतलब हमें टाइम को इग्नोर करना है। टाइम को क्या करना है, इग्नोर करना है। जो भी हम टाइम लगाते हैं, लिखते हैं ना six by twelve, seven point five, जो भी लगाते हैं वो यहाँ पर इग्नोर करना है। उसका लॉजिक ये बेटा, ये टेन परसेंट जो दे रखा है ना, ये इररिस्पेक्टिव ऑफ पीरियड है। जितने टाइम की आपकी ड्राइंग होगी ना, या जितने टाइम का आपका लोन होगा ना, ये उतने टाइम का इंटरेस्ट है। तो सर कंक्लूजन क्या निकला, अगर आपके पास पर एनम वर्ड नहीं है तो इसका मतलब आपको टाइम फैक्टर को इग्नोर करना है। ठीक है, चलिए, तो interest is to be calculated without any reference to time period. I hope clear होगा। चलिए थर्ड पॉइंट देखते हैं बेटा। If question is silent, किसके बारे में बेटा, Partners capital account should be assumed to be fluctuating. अगर क्वेश्चन में मेंशन नहीं है कि कैपिटल अकाउंट किस मेथड से फॉलो कर रहे हैं, फिक्स और फ्लैक्चुएटिंग, तो आप हमेशा मानेंगे फ्लैक्चुएटिंग से कर रहे हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, अब इंटरेस्ट जो भी पूरे साल की ट्रांजेक्शन होंगे, interest on partners capital, interest on drawing, partner salary, commission, profit and loss, वो सारा कहाँ ट्रांसफर होगा, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में। I hope मेरी बात समझ आ गई होगी। ठीक है, तो अगर क्वेश्चन साइलेंट है तो हमेशा फ्लैक्चुएटिंग एज्यूम करते हैं। ठीक है, लेकिन अगर इसके हम अपोजिट देखें, अगर क्वेश्चन में गिवन है कि कैपिटल आर फिक्स, तो आपको पता ही है दो अकाउंट बनते हैं, एक बनता है सर कैपिटल अकाउंट, एक बनेगा करंट अकाउंट। तो जो भी इंटरेस्ट इन कैपिटल होगा, सैलरी होगा, कमीशन होगा, प्रॉफिट लॉस होगा, should be transfer to कहां बेटा, करंट अकाउंट में। ठीक है, कुछ खास पॉइंट नहीं है। अच्छा जी, इंटरेस्ट टू बी चार्ज, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कहीं भी बुक में नहीं दिखेगा आप लोगों को, लेकिन किसी भी साल आ सकता है। तो interest is to be charge और अलाउड ऑन किस पे, current accounts only when specifically instructed. इसका मतलब ये होता है आपने जितने भी क्वेश्चन किए होंगे आज तक उनके ऊपर, उनमें जो करंट अकाउंट का बैलेंस है, अगर करंट अकाउंट का बैलेंस क्रेडिट है तो उस पर ब्याज मिलना चाहिए ना पार्टनर को, और अगर डेबिट है तो उसने ज़्यादा विड्रॉल कर रखा है तो उससे इंटरेस्ट लेना चाहिए। तो एक ये कह रहा है कि interest is to be charge और allowed on current accounts only. कब? जब आपको स्पेसिफिकली लिखा होगा कि इंटरेस्ट ऑन करंट अकाउंट हम चार्ज भी करेंगे और अलाउ भी करेंगे। ठीक है, I hope clear होगा बेटा। चलिए, मैनेजर की जो कमीशन होती है और पार्टनर्स की जो कमीशन होती है वो हमेशा किस पे निकालें, corrected net profit of PNL if the question is silent. तो जो करेक्ट प्रॉफिट होगा उस पर निकालना है, कुछ खास पॉइंट नहीं है। चलिए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आएगा ही आएगा कहीं ना कहीं बेटा। आपको पता ही है इंटरेस्ट ऑन पार्टनर्स लोन है ना, इंटरेस्ट ऑन पार्टनर्स लोन कहां पे क्रेडिट होता है? तो ऑप्शन दे सकता है कि क्या पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में, पार्टनर्स के लोन अकाउंट में। तो मेरी बात ध्यान रखना बेटा, हमेशा जो पार्टनर ने फर्म को लोन दिया है और फर्म जो उस पर इंटरेस्ट दे रही है वो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में क्रेडिट नहीं होता, बल्कि कहां होता है, पार्टनर्स के लोन अकाउंट में। अब कुछ बच्चे सवाल पूछते हैं सर ऐसा क्यों, जो लोन दिया है, जो लोन दिया है उसका जो इंटरेस्ट है वो कैपिटल अकाउंट में क्यों नहीं आ रहा? बेटा जब पार्टनर्स ने लोन दिया ना फर्म को, तो किस कैपेसिटी में दिया? क्या एज अ पार्टनर कैपेसिटी में दिया? नहीं, वो उस टाइम क्या था, कैपेसिटी ऑफ लेंडर था। तो इसलिए इंटरेस्ट ऑन लोन जो होता है पार्टनर्स का लोन, वो कभी भी कैपिटल अकाउंट में नहीं आता, वो कहां पर आएगा, पार्टनर्स, अ, लोन अकाउंट में आएगा। ठीक है, not in the capacity of partner. आप इसे देख सकते हैं बेटा। चलिए, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, rent paid to a partner, same वही कहानी है, rent paid to a partner और अगर हम बात करें इंटरेस्ट ऑन पार्टनर्स लोन, ये दोनों ही कहां डेबिट होते हैं, ये प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डेबिट होते हैं। ठीक है, इसके लिए पढ़ना पड़ता है चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट, है ना बच्चे, पढ़ा होगा आप लोगों ने।
तो जो रेंट होता है और जो इंटरेस्ट लोन होता है वो पीएनएल अकाउंट में आता है। रीजन बीइंग कि ये जो रेंट है जो पार्टनर को हम पे कर रहे हैं, ये हमारा एप्रोप्रिएशन नहीं है, ये क्या है, चार्ज है। तो कंपनी चाहे प्रॉफिट में चाहे लॉस में रेंट पे करना पड़ेगा, तो इसलिए इसे कहाँ डेबिट मारते हैं, पीएनएल अकाउंट में। सर पीएनएल एप्रोप्रिएशन में क्यों नहीं आता है? बेटा पीएनएल एप्रोप्रिएशन तो बेसिकली डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रॉफिट है, ठीक है। तो since it is a charge against profit and not an appropriation of profit, ठीक है बेटा। तो रेंट पेड जब भी होगा पार्टनर को वो हमेशा पीएनएल में डेबिट होगा, ना कि पीएनएल एप्रोप्रिएशन में। उसका लॉजिक ये है कि रेंट चार्ज होता है और हमारा जो पीएनएल एप्रोप्रिएशन है वो बेसिकली डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रॉफिट करता है। तो इंटरेस्ट ऑन लोन और रेंट के ऊपर एग्जाम पॉइंट आ सकता है, ठीक है। Rent paid to partners is to be credit to partners current account in the case of fixed capital और partners capital account in the case of fluctuating capital, ठीक है बच्चे से एक बार देख लेना, बस याद रखना। चलिए अब एक अच्छा पॉइंट है, अनलेस अदरवाइज स्टेटेड, ठीक है। It is presume that all the existing partner, मैं गारंटी वाला पॉइंट याद दिलाता हूं। गारंटी में आपको याद होता है क्या होता है, ए बी सी तीन पार्टनर है, ठीक है सर। मैं कहता हूं इनका रेशियो टू टू वन का है, करेक्ट। मैं कहता हूं बी को गारंटी दी है, ठीक है। अब बी को गारंटी दी है, क्वेश्चन में ये मेंशन नहीं है गारंटी कौन दे रहा है, तो कह रहा है हम हमेशा एज्यूम करेंगे कौन से पार्टनर, जो रिमेनिंग पार्टनर है वो गारंटी दे रहे हैं। तो रिमेनिंग कौन है, ए और बी, ए और सी। तो गारंटी कौन दे रहे हैं, ए और सी, अगर क्वेश्चन में गिवन नहीं है। और किस रेशियो में दे रहे हैं ये भी याद रखिएगा हमेशा, वो हमेशा रेशियो होगी इनकी जो ओल्ड ओल्ड रेशियो होगी। तो ओल्ड रेशियो कितनी है, टू is to one, ठीक है। तो यही पॉइंट कह रहा है बेटा, it is presume that all the existing partner other than the guaranteed partner, जो गारंटी मिली उसको छोड़ दो, have given such guarantee in their existing PSR ratio. I hope बात समझ आ गई होगी, ठीक है। कहता है guarantee account should be calculate on proportionate basis from the date of admission of guarantee. बहुत लॉजिकल पॉइंट है। एक क्वेश्चन भी है टी एस ग्रेवाल में कि उनकी जो पार्टनरशिप स्टार्ट हो रही है वो अक्टूबर में हो रही है। तो यहाँ पे ये कह रहा है कि फॉर एग्जांपल हमारा अकाउंटिंग पीरियड ये है, ठीक है, और कोई पार्टनर को हमने जो गारंटी दी है, कोई नया पार्टनर आता है उसे हमने गारंटी दी है अक्टूबर से, तो कह रहा है कि हम लोग क्या करेंगे, जो भी गारंटी निकालेंगे वो प्रपोर्शनेट, प्रपोर्शनेट बेसिस पे निकालेंगे from the date of admission of guarantee partner to the closing date of accounting year. तो हमारी अकाउंटिंग कब होती है, मार्च में एंड होती है, और उसको हमने गारंटी कब दी है, अक्टूबर में आया था, तो अक्टूबर से मार्च कितने हो गए, छः महीने, तो सिक्स मंथ के अकॉर्डिंग देंगे, ठीक है बेटा। तो ये कुछ ग्यारह पॉइंट थे जो बेसिकली हमारे किसके ऊपर थे, फंडामेंटल ऑफ पार्टनरशिप के ऊपर थे, ठीक है। इनमें जो सबसे इंपॉर्टेंट है बेटा, एक तो rent pay to partner, interest on loan to partner, बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ सकते हैं, ठीक है।
ये वो पॉइंट है जो कहीं ना कहीं आपको याद रखने पड़ेंगे बच्चे। चलिए, <clears throat> अगर थ्योरी की वीडियो आपको चाहिए तो इस, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको बच्चा अभी मैं वो इस, इस, अ, मतलब इस सीरीज में मैं सारी छोटी-छोटी वीडियो बनाने वाला हूँ जो थ्योरी के होंगे, प्रैक्टिकल एस्पेक्ट के होंगे। तो आज मैंने बेसिकली छोटी सी वीडियो स्टार्ट करी है। चलिए goodwill की बात करते हैं। goodwill को बेसिकली वैल्यूएशन के तीन तरीके होते हैं सर। एक एवरेज होता है, एवरेज में दो होते हैं, एक सिंपल एवरेज, एक वेटेड एवरेज। हाँ जी सर। फिर होता है सुपर प्रॉफिट और थर्ड होता है कैपिटलाइजेशन। कैपिटलाइजेशन में दो होते हैं, कैपिटलाइजेशन ऑफ एवरेज और कैपिटलाइजेशन ऑफ सुपर। एक बार जस्ट फॉर्मूला हम गो थ्रू कर लेते हैं। अगर goodwill निकालनी है एवरेज प्रॉफिट, तो फॉर्मूला होता है average profit into number of year purchase. Sir formula में पता है जी, लेकिन अगर यहीं पर हमने क्या निकालना है, कुछ चीजें ध्यान देनी, ये काम की बात है, ये जो काम की बात है ध्यान देना। अगर क्वेश्चन में कोई एबनॉर्मल, एबनॉर्मल लॉस दे रखा है, है ना, तो एबनॉर्मल लॉस शुड भी क्या करना है, ऐड करना है। लेकिन कोई एबनॉर्मल गेन दे रखा है और पार्टनर की रेमुनरेशन दे रखी है, शुड बी डिडक्ट। मतलब जब हम प्रॉफिट निकालेंगे, जब हम प्रॉफिट निकालेंगे तो प्रॉफिट की कैलकुलेशन के लिए हमें प्रॉफिट नॉर्मल चाहिए होता है। तो नॉर्मल प्रॉफिट कैसे निकालेंगे? तो सर जितने भी हमारे एबनॉर्मल लॉस होंगे, है ना, जितने भी हमारे एबनॉर्मल लॉस होते हैं वो प्लस करते हैं, और जितने भी एबनॉर्मल गेन होंगे वो हम क्या करते हैं, माइनस करते हैं। और साथ में कह रहा है माइनस क्या करना आपने, अगर कोई रेमुनरेशन है, सैलरी है, उसे भी माइनस करना है। ठीक है बच्चों, तो ये पॉइंट हो गया। जब भी हम goodwill निकालें, चाहे किसी मेथड से निकालें, तो आप एक बात हमेशा याद रखना कि जो प्रॉफिट होना चाहिए वो नॉर्मल प्रॉफिट होना चाहिए। और नॉर्मल प्रॉफिट कैसे निकलेगा, उसमें जितने भी एबनॉर्मल नेचर की चीज़ें हैं, चाहे लॉस है चाहे गेन है, उनको हटा देंगे। एबनॉर्मल लॉस क्या होता है sir? Loss by fire, loss by accident, है ना, loss on sale of fixed assets. और गेन क्या होता है sir? Gain profit on sale of fixed assets, कोई इंटरेस्ट मिल रहा है, कोई डिविडेंड मिल रहा है, उन सबको हम लोग लेस करेंगे। ठीक है, आई होप क्लियर होगा। चलिए नेक्स्ट हमारा, अगर हमें निकालना सुपर प्रॉफिट से, बहुत आसान है। सुपर प्रॉफिट का फॉर्मूला होता है, goodwill का formula super profit into number of year purchase. Super profit का मतलब होता है जितना आप इंडस्ट्री से ज्यादा कमा रहे हैं, है ना, जितना आप क्या कर रहे हैं, नॉर्मल प्रॉफिट ज्यादा कमा रहे हैं बेसिकली। चलिए, तो अगर बात करें कैपिटल एम्प्लॉयड और नेट असेट्स, देखो एसपी का जो फॉर्मूला आपको पता होगा, एवरेज प्रॉफिट माइनस नॉर्मल होता है। अब नॉर्मल प्रॉफिट कैसे निकालें सर? नॉर्मल प्रॉफिट के लिए आपको कैपिटल एम्प्लॉयड या नेट असेट्स चाहिए। तो कहता है कि कैपिटल एम्प्लॉयड का मतलब कितना पैसा आपने बिजनेस में लगा रखा है, वो कैसे निकालेंगे? जितनी भी एसेट्स है, ऑल एसेट्स, ठीक है सर, उसमें से माइनस कर दो जो आउटसाइडर्स की लाइबिलिटीज हैं, तो उसे हम कैपिटल एम्प्लॉयड बोलते हैं या नेट एसेट्स बोलते हैं। लेकिन ऑल एसेट्स में क्या-क्या इंक्लूड नहीं करना है? goodwill इंक्लूड नहीं करनी है, कोई फिक्स्ड एसेट्स आपकी वो इंक्लूड नहीं करनी है, और कोई नॉन ट्रेड इन्वेस्टमेंट है वो इंक्लूड नहीं करना है। ठीक है, तो सर नेट एसेट्स कैसे निकालेंगे? टोटल एसेट्स या all assets minus outsiders liabilities. लेकिन ऑल एसेट्स में क्या इंक्लूड नहीं होगा? goodwill नहीं होगा, कोई डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, कोई पीएनएल लॉस है, या कोई नॉन ट्रेड इन्वेस्टमेंट है। आई होप क्लियर होगा। तो ये नॉर्मल प्रॉफिट निकालने के लिए कैपिटल एम्प्लॉयड निकल जाएगा। कैपिटल एम्प्लॉयड आ गया into normal rate of return. Super profit का फॉर्मूला बता दिया मैंने आपको, एवरेज प्रॉफिट माइनस नॉर्मल, ठीक है। चलिए अब बोलता है कि goodwill based on capitalisation of super profit. अब सुपर प्रॉफिट कैपिटलाइजेशन में दो फॉर्मूले थे, कैपिटलाइजेशन ऑफ सुपर और कैपिटलाइजेशन ऑफ एवरेज। सुपर का सिंपल सा फॉर्मूला होता है sir, super profit divide by N R R, N R R into क्या बेटा, हंड्रेड। सर हम लोग सुपर कैसे निकालेंगे, ऊपर हमने भी चर्चा करी है बेटा, ठीक है। चलिए अगर हम बात करेंगे एवरेज प्रॉफिट, तो वहां पर goodwill कैसे निकालते हैं, तो इसका भी सिंपल फॉर्मूला है बच्चा, total capitalise value of business minus net assets, total capitalise value of business minus net assets. Sir business की कैपिटलाइज वैल्यू कैसे निकालते हैं, उसके देखना पड़ता है हम ऑन एवरेज कमा कितना रहे हैं और डिवाइड बाय वही normal rate of return into hundred, ठीक है बच्चा। और नेट एसेट्स का मतलब क्या है ये मैं आपको बता ही चुका हूं पहले, ठीक है। तो एक छोटी सी, एक छोटी सी हमने कोशिश करी है कि हम सारे पॉइंट्स रिवाइज कर सकें, ठीक है बच्चों। तो अगर आ, आपको वीडियो पसंद है बेटा प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you very much, bye bye.